देखो बॉस, इंडियन सिनेमा में रिलीजियस फिल्में बहुत रेयर देखने को मिलती हैं क्योंकि उसके लिए अच्छा खासा विजन चाहिए, प्लस हिम्मत, क्योंकि ऐसे सब्जेक्ट पे हाथ डालना मतलब कंट्रोवर्सी का सांप गले में डालना। एक छोटी सी गलती और आपका करियर लिटरली खत्म हो सकता है। लेकिन इस खतरे के बाद भी अगर कोई आगे बढ़कर कोशिश करता है तो या तो वो पागल होगा या फिर सच में जीनियस। फैसला आप करोगे। hanuman या फिर hanuman एक स्मॉल बजट फिल्म है जिसका सपना बहुत बड़ा है और सब्जेक्ट उससे भी बड़ा और कॉम्पिटिशन तो पूछो ही मत। क्या सच में सिर्फ 50 करोड़ में बनने वाली फिल्म हॉलीवुड के डीसी मार्वल को टक्कर दे सकती है? चलो बताती हूँ। स्पाइडरमैन, सुपरमैन, आयरन मैन, ये सब बड़े बड़े हीरोज का नाम आपने पक्का सुना होगा, लेकिन जरा दिमाग लगा के बताना, अगर ये सूट पहनने वाला हीरो ही आपके सामने सुपर विलन बन के खड़ा हो जाए, माने जान बचाना नहीं लेना शुरू कर दे तो कौन बचाएगा आपको? जवाब वही है जिन्होंने भगवान राम को माता सीता से मिलवा दिया और एक उंगली पे पूरा पहाड़ उठा लिया था। hanuman की बात हो रही है जो हिस्ट्री में लिखी कुछ बातों के हिसाब से आज भी धरती पे मौजूद हैं। कहाँ मिलेंगे? बस वही जवाब दिया है इस फिल्म ने। कहानी एक मामूली से लड़के की है जो पैदा उस गांव में हुआ है जहां कभी भगवान hanuman रहा करते थे और अपना हीरो प्यार में पड़ गया है। लेकिन ये सिंपल सी लव स्टोरी ट्रायंगल में तब बदल जाती है जब एक पागल साइंटिस्ट इस लड़के को ढूंढता हुआ इस छोटे से गांव में एंट्री मारता है। वजह जान के आप भी चौंक जाओगे, एक बड़ी सी ट्रेन फुल स्पीड में अपने हीरो के ऊपर से गुजर जाती है, जोर की टक्कर मारती है, लेकिन हीरो वैसे का वैसा, नो फर्क। कैसे, क्यों, हाउ, जैसे आपको पता लगाना है वैसे ही साइंटिस्ट को भी सादे जवाब चाहिए। साथ में इस लड़के की पावर का सीक्रेट ढूंढना है जिससे ये खुद सुपर हीरो या फिर सुपर विलन बनके पूरी दुनिया की किस्मत लिख सकता है। बहुत सीधी बात, नो बकवास, सिंपल सी बात है। फिल्म का एक्स फैक्टर खुद इसके नाम में छुपा है, hanuman. जब ये फिल्म में आते हैं पूरी फिल्म बदल जाती है। आप इस फिल्म को दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो, एक hanuman के साथ और दूसरी hanuman के बिना। जो पार्ट hanuman के बारे में है वहाँ रोंगटे खड़े हो जाएंगे आपके, स्पेशली जब ये कहानी एक बंदर अपनी आवाज में बताए तो भूल कैसे पाओगे। फिल्म के क्लाइमेक्स में लॉर्ड hanuman का बेहतरीन इस्तेमाल किया है, वो सीन शायद पूरे इंडियन सिनेमा का फ्यूचर बदल सकता है। एक जगह पे क्रिएटिविटी इतनी ज्यादा कि बंदूक की गोलियों से भगवान श्री राम की इमेज बना दी डायरेक्टर साहब ने। यहाँ पे सीटियां तालियां पक्का बजेंगी। लेकिन गड़बड़ चीज है hanuman के बिना वाली फिल्म, यहाँ पे कहानी थोड़ी वीक है, अपना हीरो हीरो जैसा फील नहीं होता। सबूत के साथ बताती हूँ। कांतारा देखी है, उसमें जब शिवा भगवान का वराह अवतार लेता है, वहां तक पहुंचने से पहले पब्लिक को इतना बैक स्टोरी समझा देते हैं कि फाइनल सीन में हम मान लेते हैं कि शिवा खुद भगवान बन चुका है। लेकिन hanuman में अपने हीरो को डिफाइन करने के लिए जो कहानी होनी चाहिए फिल्म के अंदर वो एकदम मिसिंग है यार। इसीलिए जब आप इसको भगवान hanuman के साथ कंपेयर करते हो ना तो दिल दिमाग दोनों थोड़ा कन्विंस नहीं हो पाते हैं। जैसे कि ये सीन देख रहे हो, हाथों से हेलीकॉप्टर को पकड़ लेना, आइडिया अच्छा है लेकिन भरोसा नहीं हो रहा क्योंकि कहानी नहीं है जो आपको समझा सके कैसे हुआ। वीएफएक्स और स्पेशल इफेक्ट्स वगैरह एक लिमिट तक मदद कर सकते हैं और मानना पड़ेगा सिर्फ 50 करोड़ में इस लेवल की क्वालिटी अचीव करना बहुत बड़ी बात है यार। 400 करोड़ में अगर बॉलीवुड ब्रह्मास्त्र बनाता है और 50 करोड़ में telugu film industry Karthikeya 2 hanuman जैसी मूवीज डिलीवर करती है तो भैया ज्यादा वक्त लगेगा नहीं पब्लिक को ये समझने में कि अगली बार बजट नहीं कंटेंट के दम पर फैसला करना है टिकट बुक करने से पहले। लेकिन hanuman के मेकर्स की दूसरी गलती ये है कि इतना बेहतरीन सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के बाद भी ये लोग ऐसा कुछ नहीं बता पाए जो पब्लिक पहले से नहीं जानती।
hanuman की हिस्ट्री को या तो अनजाने में या फिर जानबूझकर इन्होंने ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया फिल्म में, सिर्फ वो दिखाया जो नॉर्मल लोग जानते हैं। लेकिन सब कुछ, सारी गलतियां इन्होंने कवर कर दी हनुमान चालीसा के साथ फिल्म को एंड करके। थिएटर में ऐसी एनर्जी आज से पहले कभी फील नहीं हुई मुझे। और सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि इस फिल्म को छोटे बच्चे से लेकर पापा के भी पापा जी एक साथ मिलकर देख सकते हैं। टिपिकल सुपर हीरो वाली फिल्म नहीं है जिसे सिर्फ कुछ लोग देखते हैं। hanuman में कॉमेडी है, फैमिली है, इमोशंस हैं और स्पिरिचुअल एंगल, सब लोग देखो। तो भैया फिल्म को मेरी तरफ से मिलेंगे पाँच में से पूरे साढ़े तीन स्टार्स। पहला तो फिल्म बनाने का आइडिया जबरदस्त है और पूरा यूनिवर्स तैयार हो रहा है जो इंडियन सिनेमा में नई कैटेगरी बनाएगा हिस्ट्री माइथोलॉजी की। दूसरा, परफॉर्मेंसेस अच्छे हैं, सारे एक्टर्स काफी फ्रेश हैं। Teja Sajja और अमृता अय्यर इनकी पेयरिंग इंप्रेस करेगी और विजय एज माइकल पूरी फिल्म बदल सकते थे। तीसरी बढ़िया चीज है सीजीआई इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल। अभी सिर्फ शुरुआत है इसीलिए छोटी मोटी गलती इग्नोर। और आधा स्टार वो छोटी छोटी क्रिएटिविटी जो थिएट्रिकल एक्सपीरियंस को पैसा वसूल बनाती हैं। नेगेटिव्स में यार सबसे बड़ी शिकायत मेरी ये है कि फिल्म की बैकबोन, रीढ़ की हड्डी माने राइटिंग और कहानी, ये दोनों काफी कमजोर हैं। प्लस आधा स्टार कटेगा पुअर एक्शन सीक्वेंसेस के लिए। यहाँ पे डायरेक्टर साहब का आइडिया थोड़ा आउटडेटेड लगा, कुछ नया नहीं है, बस पुराना मारधाड़। वैसे अगर मुझसे पूछोगे आप कि इंडिया में बनने वाली बेस्ट सुपर हीरो फिल्म कौन सी है तो जवाब इस वीडियो में मिलेगा। टाइम हो तो पक्का जाके देख लेना, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए। मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.